नमस्कार दोस्तों आपका सौगत है वीडियो नमबर 699 में इस्ट फेसिंग 1 बीएच के जोडी फ्लैट और 3.5 बीएच के थाने स्टेशन वेस्टे के वाद देड़ किलमेट से भी कम दूरी पर है और टू कवर्ड कार पार्किंग के साथ आईडियल है जॉइन फैमिलिस के इस बड़िया सेफटी डॉर से अंदर जाने के बाद हम आते हैं स्पेशियस हॉल में जहां सीट आउट की नीचे अच्छा स्टोरेज है और क्रॉस वेंटिलेशन भी है दोनों फ्लैट का फूल मिला के कार्पेट है 867 स्वेर फिट और इस खिड़के से हमें ग्रीनरी 1BH के जूड़ी फ्लैट का यह उप्शन है तो दाई तरफ आप देख रहे हो दूसरा फ्लैट है जो हम बात में देखेंगे और यह है साइजेबल कीचन विट डबल कीचन प्लैटफॉर्म एंड एमपल स्टोरेज गैस पाइपलाइन जो भी जंटे पानी और कीचन में फ्लैट्स में एक साथ उनके लिए बढ़िया विकल्प है सामने है वेस्टन कमोड विट फुल टाइलिंग और यह है पाथ रूम आईए यहां से स्पेश्यस बेडरूम में हम अंदर चलते हैं यहां सामने वेस्ट है इसलिए हवा और उजला काफी बढ़िया है फुल वो भी ओपन व्यू है विट लॉट्स ऑफ ग्रीनरी यह सिव छे साल पुराना कंस्ट्रक्शन है टाइटल क्लियर एंड रेटी टुमू प्रॉपर्टी कीचन से हम चलते हैं दूसरी तरफ दूसरा जो वन बी एच के है वो देखने के लिए और यहां से अंदर जाने के बाद क्यूंकि यहां एक जॉइन फैमिली रहती है तो इन्होंने दो कीचन की जगा पर एक ही कीचन रखा है पूरे फ्लैट में और इसलिए जो यहां कीचन ता वो पूजागर बन गया है यह कॉमन वाच रूम और यह है वेस्टन कमोड विद फुल टाइलिंग और ब्रैंडड फीडिंग्स और यह हॉल है उस दूसरे फ्लैट का जो अब बेडरूम बन चुका है और यहां भी क्रॉस वेंटिलेशन है यह मेंड और जो इस्ट फेस स्टिंग है और यहां से भी हमें ओपन व्यू मिलता है हवा और उजाला काफी अच्छा है यहां रिजनेबल कॉस्ट इन दा हार्ट आप दे सीटी आईए दोस्तों यहां से हम चलते है अब इस फ्रैट का जो कीचन था और जो पूजा घर बन गया है वो देखने के लिए यह है पूजा रूम और यहां भी काफी अच्छा स्टोरेज आप कर सकते हो और इस खिर्की से भी हमें सामने ओपन व्यू मिलता है और यह है स्पेश इस बेडरूम विद फूल एंड डीप वाड्रोब एंड एंपल लाइट एंड है देखिए यह बेडरूम भी साइजेबल है और यह है यह यूटी लिडी एरिया यहां से भी हमें ओपन ब्लेजन व्यू मिलता है दोस्तों ऐसे बहतरी वीडियो उस बार-बार देखते रहन आपका कीमती समय देने के लिए धन्यवाद